ये देखिए, खीर रेडी हो चुकी है, जो बहुत ज़्यादा अच्छी बन के तैयार हुई है। आपको देखकर ही पता चल गया होगा कि कितनी अच्छी लग रही है देखने में और खाने में भी बहुत ज़्यादा अच्छी बन के तैयार हुई है। हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको मखाना और साबूदाने की खीर किस तरह से बना के तैयार कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छी। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। कई लोगों की शिकायत आई थी कि साबूदाने की खीर बनाने में कि जो खीर है वो फट जाती है, तो मैं आपको बता रही हूँ, पहले से ही मैंने आधा कटोरी साबूदाने लिए, उसमें एक गिलास पानी डाल दिया है और इनको मैं कम से कम 20 से 25 मिनट तक फूलने रख दूँगी। एक साइड में मखाने भून के तैयार कर रही हूँ, तो मखाने ये मैंने जितने साबूदाने लिए हैं उससे थोड़ा ज़्यादा मखाने ही लिए हैं और इसमें मैं बहुत ज़्यादा घी ऐड नहीं कर रही हूँ। घी की जो स्पून है उसी से ही मैं इसी तरह से भूनती रहूँगी। तो बिल्कुल हल्का सा ही आपको घी लगा के इनको भूनना है और जैसे ही ये भून के रेडी हो जाएँगे, ये देखिए हल्का सा कलर चेंज हो चुका है, तो इनको आपको क्रश करना है। तो क्रश मैं इस तरह से कर रही हूँ, इसी तरह से ही इनको तोड़ती जा रही हूँ। आपको इनको मिक्सी के जार में ग्राइंड नहीं करना है, इसी तरह से ही क्रश करना है। आप उर्सा बेलन से या किसी से भी इनको क्रश कर सकते हैं। अब एक साइड मैंने दूध रख दिया है, दूध बिना बॉईल किया हुआ है, एक लीटर लिया है मैंने दूध। तो दूध को आप जैसे ही अच्छे से बॉइलिंग आने लगे, इसके बाद ही मैं इसमें जो साबूदाने फूल के रेडी हो गए थे, इनको मैंने एक से दो बार और भी अच्छे से वॉश किया। ये मैं छोटे वाले साबूदाने की खीर बना रही हूँ, तो डिमांड आई थी मेरे पास कि छोटे वाले साबूदाने की खीर किस तरह से बनाएँ जो फटे नहीं। तो अब मैं इसीलिए बता रही हूँ आपको, एक बड़ा ही चम्मच मैंने इसमें मलाई ऐड कर दी है, इससे बहुत ज़्यादा अच्छा रबड़ी की तरह ये खीर बन के तैयार होगी। आप चाहें तो इसमें मावा भी ऐड कर सकते हैं, ज़्यादातर लोगों के पास मावा नहीं होता है, तो मैं ये ऑप्शन में बता रही हूँ आपको कि आप इसमें ये इस तरह से ही मलाई ऐड कर सकती हैं और इसको बराबर से चलाते रहें। इसको अच्छे से बॉईल करना है आपको। और ये देखिए खीर बिल्कुल भी नहीं फटी है, तो जिनकी शिकायत थी वो भी दूर हो चुकी है। ये देखिए कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। अब मैं इसमें जो क्रश किए हुए मखाने हैं वो ऐड कर दूँगी। ये देखिए आपको देखकर ही पता चल गया होगा कितनी ज़्यादा अच्छी खीर बनके रेडी हो रही है। ये आपको काफ़ी पसंद आएगी। नॉर्मली ये सब लोग फलार में खाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, ये तो जब आपका मन करे तब आप बना के तैयार कर सकते हैं। मैंने इसमें मखाने भी ऐड कर दिए हैं और ये चीनी भी ऐड कर दी है, तो दोनों चीज़ों को मैंने इसमें ऐड कर दिया और अच्छे से मिक्स कर दूंगी। अभी मैंने गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो की है और ये खीर बनने ही वाली है। तो बहुत ही कम टाइम में ये खीर आप बना के तैयार कर सकते हैं और ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी आपको। ये देखिए अब मैं इसमें ये नारियल लच्छा ये आप ज़रूर ऐड करें और ये कुछ ड्राई फ्रूट्स और इलायची का पाउडर। तो मैं इसमें किशमिश ऐड कर रही हूँ और ड्राई फ्रूट्स मैं बाद में भी ऐड करूँगी। इसमें नारियल का लच्छा या डेसिकेटेड कोकोनट आपके पास जो भी हो, नारियल ज़रूर ऐड करें। इस खीर में इसका बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो खीर रेडी हो चुकी है, मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और ये देखिए मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ। तो देखा आपने कितना आसान है साबूदाने की, यानी कि छोटे वाले साबूदाने की खीर बनाना, जो ही बिना फटे और बहुत ज़्यादा अच्छी बन के तैयार होती है। ज़रूर बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगी। कोई सजेशन हो तो ज़रूर दें। Thank you.